Giridih कुटिया रोड के रहने वाले rti एक्टिविस्ट सुनील खंडेलवाल ने मुख्य सचिव को जो पत्र लिखा था उसका जवाब आ गया है। राज्य मुख्यालय ने राज्य भर के उपायुक्त को पत्र प्रेषित कर rti act के तहत प्रथम अपील की जवाबदारी तय करने का निर्देश दिया है। बताया गया कि इस संबंध में जुलाई के आखिरी सप्ताह में पत्र लिखा गया था, इसका असर हुआ है। कार्मिक प्रशासनिक सुधार विभाग ने सभी डी सी को लेटर भेजा है, जिसमें प्रथम अपीलीय अधिकारी की जवाबदेही सुनिश्चित किए जाने को कहा गया है। कार्मिक विभाग ने अपने पत्र में कहा है कि सूचना अधिकार अधिनियम दो हज़ार पाँच की धारा उन्नीस एक के तहत प्रथम अपील के ससमय निष्पादन नहीं होने की शिकायत आ रही है। विभाग को इस संबंध में आवेदन मिले हैं। खासकर जिले स्तर पर प्रथम अपीलीय अधिकारियों के रवैये को लेकर अधिक शिकायत है। ऐसे में अपीलीय अधिकारी से उम्मीद की जाती है कि वह अपने दायित्वों के निर्वहन में गंभीरता दिखाए। अपील का निष्पादन अपील प्राप्त होने के तीस दिनों की अवधि के भीतर कर दे। विशेष मामले में पैंतालीस दिनों के भीतर यह कर लिया जाए। पत्र में कहा गया है कि सभी जिलों के डी सी से उम्मीद की जाती है कि विभाग और विभाग के अधीनस्थ कार्यालयों में rti की धारा के तहत प्राप्त प्रथम अपील पर समय सीमा के अंदर नियमानुसार आवश्यक कार्रवाई करे। इस बाबत rti एक्टिविस्ट सुनील खंडेलवाल ने कहा कि पत्र तो निर्गत हुआ है, अब देखना होगा कब तक और कितनी असरदार कार्रवाई इस पर होती है।
कानून ने हमारी अनेकों समस्याओं का निराकरण काफ़ी आसानी से किया है। इस कानून के तहत तीस दिनों के भीतर सूचनाएं प्रदान करने का प्रावधान है, लेकिन अमूमन ऐसा हो नहीं पाता है। जब हमें तीस दिनों के भीतर सूचनाएं उपलब्ध नहीं कराई जाती है तो हम सूचनाओं की प्राप्ति हेतु प्रथम अपीलीय पदाधिकारियों के पास अपना प्रथम अपीलीय आवेदन लगाते हैं और वांछित सूचनाएं प्रदान करने हेतु उनसे निवेदन करते हैं। वर्तमान में ऐसा देखा जा रहा है कि झारखंड सरकार के अधीनस्थ जितने भी कार्यालय हैं, विशेषकर जिला स्तर पर, उन कार्यालयों में सूचना का अधिकार अधिनियम दो हज़ार पाँच के तहत नियुक्त प्रथम अपीलीय पदाधिकारियों के द्वारा हमारे प्रथम अपीलीय आवेदनों का निराकरण समय सीमा के भीतर नहीं कराया जा रहा है, जिसके कारण हमें सूचनाएं प्राप्त करने में काफ़ी कठिनाई का सामना करना पड़ रहा है। प्रथम अपीलीय पदाधिकारियों के द्वारा हमारे प्रथम अपीलीय आवेदनों पर कोई सुनवाई नहीं हो पाने के कारण हमें बाध्य होकर सूचनाएं प्राप्त करने हेतु माननीय झारखंड राज्य सूचना आयोग में द्वितीय अपीलें दायर करनी होती है।
द्वितीय अपीलें जब हम दायर करते हैं तो जब हमारी सुनवाई होती, वो सभी प्रथम अपीलीय पदाधिकारी हमारे प्रथम अपीलीय आवेदनों का निराकरण समय सीमा के भीतर करें, तय समय सीमा के भीतर ही हमारे मामलों का निष्पादन करें, ताकि हमें ससमय सूचनाएं प्राप्त होती रहे और इस कानून की प्रासंगिकता बनी रहे। अन्यथा जिस उद्देश्य के लिए यह कानून बनाया गया है वह यह कानून मूल रूप से भटक जाएगा। सूचनाएं विलंब से प्राप्त होने के कारण उन सूचनाओं का कोई उद्देश्य शेष नहीं रह जाता है जिस प्रयोजन के लिए हम सूचनाएं मांगते हैं। तो अतः मैं आपके चैनल के माध्यम से संबंधित सभी प्रथम अपीलीय पदाधिकारियों से भी निवेदन करना चाहूँगा कि कृपया व्यापक जनहित में इसको ध्यान में रखते हुए आप उचित कार्रवाई करें और हमारी प्रथम अपीलीय आवेदनों पर ससमय सुनवाई करें। धन्यवाद।